हेलो किड्स, हमारा आज का टॉपिक है इ की मात्रा। लेकिन इस मात्रा को अच्छे से समझने के लिए आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ एक स्टोरी। तो ऑल आर रेडी? तो चलिए शुरू करते हैं। एक समय की बात है, आसमान में बहुत सारे बादल थे और उन बादलों पर रहते थे हमारे व्यंजन, जैसे च, ह, ब, न, ये सारे व्यंजन उन बादलों पर रहते थे। लेकिन ये सारे व्यंजन हो गए थे बूढ़े और घर से बाहर नहीं जा सकते थे। और वैसे भी बाहर लॉकडाउन था, कोरोना फैल रहा था, तो ये लोग घर से काफ़ी दिनों से बाहर नहीं निकले थे, इसलिए बोर हो रहे थे। इसलिए इन व्यंजनों में से जो व नाम का व्यंजन है, उसने सोचा कि चलो आज बहुत दिन हो गए हैं, मैं आसमान की सैर कर आता हूँ। तो व नाम का व्यंजन निकला घर से बाहर आसमान की सैर करने। जैसे ही ये बाहर निकला, म नाम का व्यंजन बोला कि आप मुझे भी ले चलो। तो वह ने कहा ओके। तो म और व दोनों निकले आसमान की सैर करने। चल थोड़ी दूर ही चले थे कि दोनों थक गए और थक करके बैठ गए और सोचने लगे कि क्या किया जाए, अब हम अपने आसमान की सैर कैसे पूरी करेंगे। तभी तभी वहाँ से एक ई नाम की चिड़िया गुजरी। तो उस ई नाम की चिड़िया ने जब म और व को बैठे हुए देखा तो उसने पूछा, अंकल क्या हुआ, आप यहाँ पर ऐसे क्यों बैठे हो, आपको कोई हेल्प चाहिए क्या? तो म और व नाम के व्यंजन बोले कि बेटा हम ना बूढ़े हो गए हैं, तुम देख सकती हो, और हम ना थोड़ी दूरी चले थे कि हम थक गए, अब हमें आगे जाना है आसमान की सैर करने और हमारे पास कुछ भी नहीं है जिसको पकड़ के हम जा सके, तो हम क्या करें? तो ई नाम की चिड़िया बोली कि अंकल चिंता मत करो, मेरे पास ना एक छड़ी है, आप उस छड़ी को ले लो, उस छड़ी को जब आप पकड़ोगे तो आप आराम से खड़े हो पाओगे, उस छड़ी से आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग हो जाएगी और और क्या होगा, आपका साउंड भी चेंज होगा। तो जब वह ने उस छड़ी को पकड़ के ऊपर उठा तो वो बोला वी. तो वह बोला ये कैसा साउंड है? ई ने बोला अंकल ये मेरी ना मैजिकल छड़ी है, इसको जब कोई भी अपने साथ रखता है तो उसका साउंड चेंज हो जाता है। तो वो ने कहा वाह बेटा ये तो बहुत अच्छी छड़ी है, अब तो मैं इस छड़ी को हमेशा अपने साथ रखूंगा। तो वह ने उस छड़ी को अपने साथ रखा और उसको पकड़ करके अच्छे से खड़ा हो गया। तो म नाम का व्यंजन बोला कि मुझे भी ये छड़ी दे दो ना, मुझे भी तो खड़े होना है। तो वो ने कहा ठीक है ले लो। तो म ने जब उस छड़ी को पकड़ा और जब वो खड़ा हुआ तो वो बोला मी। तो वो बोला वाह मेरा भी साउंड चेंज हो गया। अब तो दोनों व्यंजन बहुत खुश हो गए। दोनों ने उस छड़ी को पकड़ा और उस छड़ी को पकड़ के आराम से पूरे आसमान की सैर कर ली। सैर करके दोनों व्यंजन पहुँचे घर पर वापस। और घर पर जाकर उन्होंने सारे व्यंजनों को ये बात बताई कि देखो हम रास्ते में गए थे, थक गए थे, वहाँ पर हमें ई नाम की चिड़िया मिली, उसने हमें अपनी छड़ी दी और उस छड़ी को जब हम अपने साथ रखते हैं तो हमारा साउंड चेंज हो जाता है और हम आराम से उसको पकड़ के घूमने जा सकते हैं। तो अब सारे व्यंजन खुश हो गए, सबने कहा तो उस छड़ी को तो हम भी अपने साथ रखेंगे। अब सारे व्यंजनों ने उस छड़ी को अपने साथ रखा तो जब ल नाम के व्यंजन ने उसे अपने साथ रखा तो वो क्या बन गया? ली। म ने रखा तो वो क्या बन गया? मी। और च ने रखा तो वो क्या बन गया? ची। अब सारे व्यंजन बहुत हैप्पी थे कि वाओ, अब तो हमारी आवाज़ भी स्वीट स्वीट हो गई है और अब हम इस छड़ी को लेकर के कहीं भी जा सकते हैं। Now the all vyanjan were happy. तो this was the story of ई की मात्रा। Now I am going to tell you how we will write this matra. मात्रा समझ की इस मात्रा को हमें कैसे लिखना है। आप हमेशा याद रखोगे कि ये मात्रा ऑलवेज व्यंजन से पहले आती है, व्यंजन से पहले आती है। कैसे लिखते हैं? व्यंजन से पहले one standing line upper swing, ई की मात्रा। इसे हमेशा आप व्यंजन से पहले ही लगाना है। तो जैसे अब मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, जैसे मैंने लिखा व्यंजन ट, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मात्रा लगानी है इससे पहले। तो how we will speak, व्यंजन से पहले one standing line upper swing, ई की मात्रा। अब ये क्या बन गया? टी। अब इसका साउंड चेंज हो गया, ट में ई की मात्रा टी। तो चलिए अब नेक्स्ट व्यंजन लेते हैं। अब मैं लिखने वाली हूँ यहाँ पे व्यंजन तो। अब हम क्या करेंगे, इस व्यंजन के आगे लगाएंगे क्योंकि ई की मात्रा व्यंजन से पहले लगती है। तो व्यंजन से पहले one standing line upper swing, ई की मात्रा। तो now what it has become, ती। तो this was ई की मात्रा। हमेशा याद रखेंगे ये व्यंजन से पहले लगती है। So bye bye, thank you.